हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। दोस्तों, हमने पिछली क्लास में Gandhi ji के बारे में पढ़ा था, उनका पूरा जीवन पढ़ा था और जब वो भारत वापस आए थे अफ्रीका से तो वो हमने पढ़ा था कैसे उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में भारतीयों को युद्ध में शामिल कराया था अंग्रेज़ों की तरफ से, वो सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी और उसका रिजल्ट भी हमने देखा था कि आखिर क्या हुआ था। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं उन्हीं सारी घटनाओं का एक रिजल्ट आता है rowlet एक्ट। तो रौलेट एक्ट क्या था इसके बारे में पढ़ेंगे, asahyog andolan क्या था, खिलाफत आंदोलन क्या था, सारी चीज़ें पढ़ेंगे। चौरी चौरा कांड क्यों हुआ, चौरी चौरा कांड क्या था, ये सारी चीज़ें पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप लोग वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और आप वीडियो पे लाइक करते हुए ही आगे बढ़ें। जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो पहले लाइक कर दें, फिर आप वीडियो को देखें। इससे मुझे थोड़ा अच्छा लगता है कि हाँ, कुछ लोगों ने मेरे लिए लाइक किया है, यानी कि वीडियो लोगों को पसंद आई है मेरी बनाई हुई। और वीडियो पे कमेंट दोस्तों ज़रूर करें कि क्या इसमें कमी है और क्या इसमें अच्छाई है, ये सारी चीज़ें हमें पता लगती हैं आपके कमेंट के ज़रिए। और हमें मोटिवेशन भी मिलता है जब कमेंट देखते हैं कि हाँ लोग क्या कह रहे हैं मेरे बारे में, तो ये बहुत अच्छा लगता है। तो बढ़ते हैं और क्या है rowlet एक्ट। rowlet एक्ट जिसको क्या बोला गया था दोस्तों, ब्लैक लॉ बोला गया था। क्या बोला गया था? Black law. Black law क्या होता है? काला कानून। इसको काला कानून के नाम से भी जाना जाता है। और रौलेट एक्ट आया था आपका 1919 में। इसके बारे में क्या बोला जाता है? ना अपील, ना वकील, ना दलील का कानून। मतलब इसमें कोई अपील नहीं, कोई दलील नहीं, कोई वकील नहीं, ऐसे ही पकड़ो और लोगों को जेल में ठूस दो। इस रौलेट एक्ट का क्या मतलब था, साफ साफ भाषा में बात करूं तो ये था कि कोई भी राष्ट्रवादी व्यक्ति, कोई भी चार पांच व्यक्ति अगर इकट्ठे कहीं पर भी बात कर रहे हैं तो ऐसा माना जाएगा कि ये देशद्रोही की बात कर रहे हैं, ये सरकार के खिलाफ बात कर रहे हैं, इनको पकड़ो और जेल में डाल दो। और इनके खिलाफ ना कोई अपील की जाएगी, ना कोई वकील इनका साथ देगा, ना कोई दलील इनकी सुनी जाएगी। तो ये ऐसा कानून था, किसी को भी शक के आधार पर गिरफ्तार करके डाल देते थे। यही रौलेट एक्ट था। और इसी रौलेट एक्ट के कारण जलियांवाला बाग होता है, तो वो सारी चीज़ें पढ़ते हैं। तो रौलेट एक्ट आपका जो आया था ये कब आया था? 18 मार्च 1919 को आया था। 18 मार्च 1919 को काला कानून जिसे बोला गया, या फिर इसको आतंकवादी अपराध अधिनियम भी कहा गया, आतंकवादी अपराध अधिनियम भी इसको बोला गया है, कहा गया है। इस एक्ट के विरोध में क्या हुआ, Gandhi ji ने केसरे हिंद की उपाधि वापस कर दी थी। क्या? Gandhi ji ने, जो Gandhi ji को अंग्रेजों ने केसरे हिंद की उपाधि दी थी, मैंने पिछली क्लास में आप लोगों को बताया होगा, तो वो उपाधि Gandhi ji ने वापस कर दी थी। और 6 अप्रैल 1919 को Gandhi ji ने इस एक्ट के विरोध में देशव्यापी हड़ताल की, पूरे देश में हड़ताल कर दी और सत्याग्रह एक सभा बनाई कि अब सत्या, सत्याग्रह सभा मतलब सत्य की ही अब जीत होगी, सत्य के लिए हम आग्रह करेंगे। तो ऐसी इन्होंने एक सभा बनाई जिसे सत्याग्रह सभा का नाम दिया गया। कुल मिला के कहा जाए तो Gandhi ji इस चीज़ के बिल्कुल विरोध में आ चुके थे रौलेट एक्ट के, क्योंकि इन्होंने अपनी केसरे हिंद की उपाधि भी लौटा दी और उसमें देशव्यापी हड़ताल भी चालू की, तो सारे लोगों ने इस रौलेट एक्ट का विरोध किया। अब इस, इस आंदोलन में Gandhi ji के साथ स्वामी श्रद्धानंद और डॉक्टर सत्यपाल भी थे। स्वामी श्रद्धानंद और डॉक्टर सत्यपाल भी थे। Gandhi ji पंजाब चले गए सत्यपाल का साथ देने के लिए। Gandhi ji के साथी कौन थे? श्रद्धानंद और सत्यपाल। लेकिन ये लोग कहाँ पे थे? ये पंजाब में थे। तो Gandhi ji कहाँ गए? पंजाब में गए सत्यपाल का साथ देने के लिए। अब यहाँ पे क्या होता है, रौलेट एक्ट के विरोध जब हो रहा था, रौलेट एक्ट का विरोध कर रहे सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, ये दो व्यक्ति थे, बहुत बड़े लीडर थे कांग्रेस के, एक सैफुद्दीन खिचली किचलू और सत्यपाल, डॉक्टर सत्यपाल। इनको गिरफ्तार कर लिया गया क्योंकि ये रौलेट एक्ट का बड़ा ही विरोध कर रहे थे। ये जो देशव्यापी हड़ताल चल रही थी ना, इस देशव्यापी हड़ताल को जो आगे बढ़ाने का काम कर रहे थे ये सैफुद्दीन खिचलू और आपके सत्यपाल, डॉक्टर सत्यपाल कर रहे थे, जो कि Gandhi ji ने ये आंदोलन शुरुआत किया था, उसमें ये बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे थे आपके सत्यपाल और सैफुद्दीन खिचलू। इनको गिरफ्तार कर लिया गया शक के आधार पर कि क्योंकि ये कानूनी ऐसा था, इनको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया था, शक के आधार पर लोगों को गिरफ्तार करना। और इनकी गिरफ्तारी के विरोध में बीस हज़ार भीड़ इकट्ठा होकर जलियांवाला बाग पहुंचती है। और ये जो सभा बुलाई थी जलियांवाला बाग की सभा, ये हंसराज ने ये सभा बुलाई थी। कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जलियांवाला बाग की जो सभा आई थी वो किसने बुलाई थी? तो वो हंसराज ने बुलाई थी। बीस हज़ार लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठे होते हैं, वहाँ भीड़ पहुँचती है। अब जलियांवाला बाग वहीं पे क्या होता है, जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना घटती है। बैसाखी का दिन था, ये डेट आप याद रखना, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस बैसाखी का दिन कभी भी पूछा जा सकता है। क्या हुआ था, एक तो माइकल ओ डायर था, एक जनरल डायर था। माइकल ओ डायर जिसका नाम जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर था, इसने भीड़ को रोकने का आदेश दिया। इसने कहा ये भीड़ ख़त्म की जाए और इस भीड़ को रोको किसी भी तरह। लेकिन ब्रिगेडियर जनरल जो कि जनरल डायर था, उसने क्या किया, भीड़ पर गोलियां चलाने का आदेश दे दिया। कहा ये जो भी है इन सबको भून के रख दो और तभी ये मानेंगे, जब तक ये मरेंगे नहीं तब तक मानेंगे भी नहीं। तो ऐसा कुछ जनरल डायर ने बोला और जलियांवाला बाग हत्याकांड में हजारों लोग मारे गए, सैकड़ों लोग इसमें मारे गए और ये जानबूझकर किया गया एक हत्याकांड था। ऐसा नहीं था कि मतलब ऐसे ही मतलब भीड़ को रोकने के लिए गोली चला दी गई थी, ऐसा कुछ भी नहीं था। इन लोगों ने जानबूझ के गोलियां चलाई थी ताकि ये सभा भंग हो और ये जो आंदोलन अपना कर रहे हैं इसको नष्ट किया जा सके, इनको रोका जा सके। और बहुत बड़ा ये हत्याकांड हुआ था, इसमें हज़ारों लोग मारे गए थे, हज़ारों घायल हुए थे, बहुत से अपंग हो गए थे, बहुत से वहीं दम तोड़ दिए थे, कोई भी भाग नहीं पाया था। क्योंकि अब ये आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे ये धड़ाधड़ ये पुलिस वाले क्या कर रहे हैं, गोलियां चला रहे हैं और ये पब्लिक इधर उधर भाग रही है, लेकिन क्या करें। इसी वजह से क्या हुआ था, इस जलियांवाला बाग हत्याकांड की वजह से क्या हुआ था, यहाँ पे जलियांवाला बाग हत्याकांड की वजह से हज़ारों लोग जो मारे गए थे, और इसी के कारण क्या हुआ यहाँ पे, एक मिनट, इसी की वजह से रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइट, नाइट सर की उपाधि आपकी क्या कर दी थी, त्याग दी थी, जो इनको 1913 में मिली थी। एक इन्होंने पुस्तक लिखी थी गीतांजलि शायद उसका नाम है, तो उस पर इनको एक उपाधि मिली थी नाइट, जिसे सर की उपाधि भी बोला जाता है, तो ये इन्होंने वापस कर दी थी इस जलियांवाला बाग हत्याकांड को देखकर। शंकरन नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से इस्तीफा दे दिया था। शंकरन नायर थे, इन्होंने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से इस्तीफा दे दिया था। जमुनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी थी। तो ये मतलब इतना बड़ा ये हत्याकांड था कि लोगों को जो उपाधियां मिली थी उन्होंने इस सदमे से या इस हत्याकांड को देखकर उन्होंने ये उपाधियां छोड़ दी कि हमें आपकी उपाधि नहीं चाहिए, आपने हम पर बहुत बड़ा अत्याचार किया है, हम आपकी उपाधि लेकर क्या करेंगे। तो मतलब एक तरीके से विरोध किया था इस जलियांवाला बाग हत्याकांड का। और इसी जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए एक हंटर कमेटी बनती है। अक्टूबर 1919 में, 1919 में क्या बनती है, हंटर कमेटी। सरकार ने विवश होकर जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए इसे बनाया था हंटर कमेटी को। एक आयोग का गठन किया, वो आयोग क्या था, हंटर आयोग या हंटर कमेटी भी बोल देते हैं, हंटर आयोग भी बोल देते हैं। और इसका जो अध्यक्ष था वो लॉर्ड हंटर था। कौन था? लॉर्ड हंटर। और इसमें 8 लोग क्या थे और सदस्य थे, 8 सदस्य थे। एक तो अध्यक्ष आपका लॉर्ड हंटर था और 8 सदस्य थे, जिसमें आपके 5 अंग्रेज थे और 3 आपके भारतीय थे, जिसमें चिमनलाल सीतलवाड़ और साहबजादा सुल्तान जगत नारायण, ये 3 लोग आपके क्या थे, भारतीय थे। मार्च 1920 में ये रिपोर्ट प्रस्तुत होती है। मार्च 1920 में ये रिपोर्ट आती है। इस जलियांवाला बाग की जो कमेटी बनी थी, जो हंटर कमेटी बनी थी, इसने अपनी रिपोर्ट दी थी। इन लोगों ने क्या, मार्च 1920 में इनकी रिपोर्ट आती है। उस रिपोर्ट में था क्या, अब उस रिपोर्ट में क्या था, यही रिपोर्ट मतलब आई थी कि हाँ कुछ कुछ लोगों को हम क्या देंगे, ये देंगे, वो, मतलब उनकी जांच के लिए ऐसे बना दी थी, लेकिन इसमें किया कुछ नहीं गया था। और इस हंटर कमेटी में हुआ क्या था मैं आपको बताता हूँ। इस हंटर कमेटी में जब जनरल डायर से पूछा गया था कि आपने ऐसा क्यों किया, गोलियां क्यों चलवाई थी, तो जनरल डायर ने बोला था वो तो गेट का दरवाज़ा थोड़ा छोटा था तो टैंक अंदर नहीं जा पा रहे, मैं तो अंदर ले जाकर गोलियां चलाने वाला था। लेकिन मतलब उन्होंने अपनी जो प्रतिक्रिया दी, उन्होंने जो अपना बयान दिया वो इस पे दिया कि ये हत्याकांड उन्होंने जानबूझकर किया था और उनको मालूम था हमारा कुछ होना भी नहीं है, इसीलिए उन्होंने ऐसा कह भी दिया। और इससे पहले ही ये रिपोर्ट आती, इससे पहले ही सरकार ने दोषियों को बचाने के लिए एक बिल पास किया था, इंडेमनिटी बिल। और ये बिल इसलिए था ताकि जो दोषी लोग थे, जनरल डायर वगैरह थे, इनको बचा लिया जाए। रिपोर्ट तो तैयार करा दी लोगों को शांत करने के लिए, लेकिन उससे पहले ही एक बिल पास कर दिया, एक याचिका डाल दी और उनको बचा लिया गया। फिर कुछ चीज़ें उनकी छीनी भी गई ताकि लोगों को लगे कि हाँ कुछ तो हुआ है। तो जनरल डायर को क्या है, नौकरी से हटा दिया गया था। लेकिन ब्रिटेन में जनरल डायर को बड़े इनाम मिले, जनरल डायर को इनाम मिले। क्या इनाम मिले? ब्रिटिश साम्राज्य का रक्षक इन्हें बोला गया, इन्हें ब्रिटिश साम्राज्य का शेर बोला गया। ब्रिटिश सरकार ने उसे क्या किया, मान की तलवार की उपाधि दी। मॉर्निंग पोस्ट अखबार आता था उसी टाइम पे, एक अंग्रेजी अखबार था, उसने तीस हज़ार पाउंड इसको दिए थे जनरल डायर को इस कारनामे के लिए, इस जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए। और इसी जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में एक व्यक्ति हैं माइकल ओ डायर, जो माइकल ओ डायर मतलब जलियांवाला बाग, एक तो जनरल डायर था, एक माइकल ओ डायर। तो माइकल ओ डायर को ऊधम सिंह ने मार्च 1940 में लंदन में जाके गोली मारी थी, लंदन में गोली मारी थी माइकल ओ डायर को ऊधम सिंह ने। तो ये मतलब 21 साल बाद बदला इन्होंने लिया जाके, जलियांवाला बाग हत्याकांड का जो बदला 21 साल बाद ऊधम सिंह ने लिया जाके माइकल ओ डायर से। तो मतलब कोई भी घटना का रिजल्ट कब आएगा आप बता नहीं सकते। 1919 में जलियांवाला बाग हुआ और उसी घटना से जो परेशान व्यक्ति, दुखद व्यक्ति ऊधम सिंह थे, उन्होंने 1940 में माइकल ओ डायर को लंदन में जाके गोली मारी थी। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है माइकल ओ डायर को किसने गोली मारी थी और कब मारी थी, कहाँ मारी थी, तो ये आप याद रखना। और जैसे ये हंटर कमेटी बनी थी, उसी तरह से एक तहकीकात कमेटी भी बनी थी। हंटर कमेटी ब्रिटिश सरकार ने बनाई थी, तहकीकात कमेटी कांग्रेस ने बनाई थी। और ये किस लिए बनाई थी? जो जलियांवाला बाग हुआ था उसी की जांच के लिए ये तहकीकात कमेटी बनी थी, और उसी की जांच के लिए जो अंग्रेज़ों ने बनाई थी वो आपके हंटर कमेटी बनाई थी। <clears throat> अब इसमें देखिए क्या हुआ था। जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ उसकी जांच के लिए कांग्रेस के द्वारा ये बनाई गई एक कमेटी थी। इसके अध्यक्ष कौन थे? मदन मोहन मालवीय जी थे और इसमें अन्य सदस्य भी थे, जैसे कि इसमें मोतीलाल नेहरू थे, Mahatma Gandhi थे, चितरंजन दास, अब्बास तैयब जी थे, पुपुल जयकर थे। तो इतने लोग इस तहकीकात कमेटी में थे। और इस तहकीकात कमेटी ने अपनी जो रिपोर्ट थी, इस कमेटी को जो रिपोर्ट आई थी उसमें इसने क्या कहा था, इसने बताया था इस बर्बर कृत्य की निंदा की थी, यानी जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था बड़ी इसकी क्या की थी, इसको बड़ा क्रिटिसाइज़ किया था, बड़ी इसकी निंदा की थी, बड़ी इसकी आलोचना की थी। और इन्होंने मांग की थी कि दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, जो भी इसके दोषी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो। तो ऐसी इस कमेटी की रिपोर्ट में ये मतलब ये रिपोर्ट आई थी। और जो मृतक हुए हैं, जो मतलब जलियांवाला बाग हत्याकांड में बहुत से लोग मारे गए थे, तो मृतक के परिवारों को आर्थिक सहायता की मांग की थी इस रिपोर्ट ने। लेकिन सरकार ने इस पे कोई ध्यान नहीं दिया, ब्रिटिश सरकार ने कोई भी इस पे ध्यान नहीं दिया था। तो आप याद रखना कि तहकीकात कमेटी आई थी और वो किसने बनाई थी, तो वो कांग्रेस ने बनाई थी। आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तहकीकात कमेटी किसके द्वारा बनाई गई थी, तो ये कांग्रेस के द्वारा बनाई गई थी और इसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे और ये आपके क्या थे, सदस्य थे। ऐसे आप याद रखना। और इसने क्या-क्या मांगे की थी आप समझ जाएंगे कि क्या इसने मांगे की थी। अब इसके बाद Gandhi ji का एक आंदोलन आता है, असहयोग। इसी घटना के कारण तो आता है ये जलियांवाला बाग, तहकीकात कमेटी, जब कोई चीज़ हंटर कमेटी में कुछ भी नहीं सुना गया था तब जाके asahyog andolan का कदम उठाया था आपके Mahatma Gandhi जी ने। Mahatma Gandhi जी ने asahyog andolan का जो ये कदम उठाया, तो ये asahyog andolan, इसका मतलब क्या था? इसका मतलब था बॉयकाट अंग्रेज, अंग्रेज़ों को बॉयकाट करो, अंग्रेज़ों का बहिष्कार करो, यही इसका मतलब था। और ये बॉयकाट असहयोग पहले से ही चले आ रहे थे, लेकिन आज उसका नाम ही असहयोग रख दिया गया था। असहयोग इसका Non Coporation Movement बोलते हैं अंग्रेजी में। और इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 1 अगस्त 1920 को Gandhi ji के द्वारा की गई थी। को शुरू हुआ पहला जन आंदोलन था। ये पहला ऐसा आंदोलन था जो कि जन आंदोलन था। जन आंदोलन बोले तो इसमें पहली बार जनता ने भागीदारी दिखाई थी, जो आम जनता होती है ना। पहले भी बॉयकॉट हुए थे, बहिष्कार आंदोलन हुए थे, स्वदेशी हुए थे, लेकिन उस टाइम पर भी इतना जन आंदोलन इसमें नहीं शामिल हुआ था जितना कि asahyog andolan में शामिल हुआ था। तो ये पहला, इसलिए इसको जन आंदोलन बोला जाता है, क्योंकि इसमें हर एक निचले तबके ने इसमें हिस्सा लिया था, हर एक निचले तबके का व्यक्ति इसमें शामिल था इस आंदोलन में। और asahyog andolan का जो प्रस्ताव है, अभी एक यहाँ पे asahyog andolan से मैं एक बहुत यहाँ पे लिख के तो नहीं लाया हूँ, लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट आपका फैक्ट है, वो क्या है, जिस दिन asahyog andolan की शुरुआत होती है उसी दिन बाल गंगाधर तिलक, जो कि बहुत बड़े लीडर भी होते हैं, उनकी क्या हो जाती है, उसी दिन मृत्यु होती है। 1 अगस्त 1920 को बाल गंगाधर तिलक की डेथ होती है और 1 अगस्त 1920 को ही आंदोलन शुरू होता है असहयोग। asahyog andolan का जो प्रस्ताव है वो 4 सितंबर 1920 जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था ना, उसमें पारित हो गया। देखिए आंदोलन तो पहले ही शुरू हो गया अगस्त में ही, लेकिन अगले महीने की 4 सितंबर को ये प्रस्ताव पारित भी हो गया कि आप asahyog andolan को पूरे देश में फैला सकते हैं, पूरे देश में जन जन तक ले जा सकते हैं। तो ये पारित भी हो गया था asahyog andolan। अंग्रेजी, क्योंकि मतलब अब ऐसा तो नहीं मेरे मैं अब चाहूँ तो असहयोग कर दूँ पूरी, मतलब जो मेरी मतलब एक ग्रुप है जैसे कि कांग्रेस है, तो उससे पूरी अनुमति लेनी पड़ती है ना कि वो सब शामिल होना चाहते हैं कि नहीं। तो शुरू तो कर दिया था, लेकिन कलकत्ता अधिवेशन में उसको पारित कर दिया गया और सभी लोगों ने उसमें क्या है बढ़ चढ़ के हिस्सा भी लिया था, सभी लोगों ने सहयोग किया था इस asahyog andolan को चलाने में। अभी asahyog andolan क्या था, <clears throat> asahyog andolan में हो क्या रहा था, अंग्रेजी वस्तुओं का बहिष्कार हो रहा था जो कि पहले भी हुआ था। तो ये भी स्कूल कॉलेज कोर्ट मजदूर हड़ताल सब कुछ सारा कुछ इन्होंने क्या है, स्कूल जाना बंद कर दिया, कॉलेज कोर्ट सब कुछ छोड़ दिया, अदालत फदालत डॉक्टरी फॉक्टरी सब कुछ सारी चीज़ों का बहिष्कार कर दिया था। मजदूरों ने हड़तालें करना शुरू कर दी थी। तो हर एक चीज़ का क्या कर दिया था, बहिष्कार कर दिया था। 1920 में एक जामिया मिलिया विश्वविद्यालय बनाया गया था, सिर्फ अपनी मतलब एजुकेशन के लिए, अपनी एजुकेशन के लिए बनाया गया था। क्यों? अभी तक जो सरकारी जो यूनिवर्सिटीज़ थी वो अंग्रेज़ों के द्वारा स्थापित कॉलेज स्कूल थे, उनको ख़त्म करके 1920 में क्या जामिया मतलब ख़त्म नहीं किया गया था, उनको बॉयकॉट कर दिया गया था कि उनमें नहीं पढ़ना है। अपनी खुद की बनाई थी जामिया मिलिया विश्वविद्यालय जो दिल्ली में है ना, वो जामिया मिलिया विश्वविद्यालय है। और इस विश्वविद्यालय से मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये वही विश्वविद्यालय जहाँ से शाहरुख खान ने भी पढ़ाई की है। तो 1920 में जामिया मिलिया विश्वविद्यालय की स्थापना होती है और 1920 में एक और मतलब विश्वविद्यालय की स्थापना होती है और उसका नाम है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। क्या नाम है? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, जिसके संस्थापक हैं सर सैयद अहमद खां, जिनको मैंने केवल सैयद अहमद खां करके लिखा है, इनका नाम है सर सैयद अहमद खां। और यही कॉलेज जो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है जो अलीगढ़ में है, ये 1875 में ही स्थापना इसकी हो गई थी, लेकिन उस समय इसका नाम था मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, या फिर कहीं कहीं मिलेगा Mohammedan, Mohammedan Anglo Oriental college भी मिलता है। तो 1875 में सर सैयद अहमद खां के द्वारा ही इसकी स्थापना की गई थी।
और 1920 में काशी विद्यापीठ की स्थापना की गई थी। अलग अलग गुजरात में भी एक कॉलेज आया था कोई। तो ये asahyog andolan बड़े ज़ोर शोर से चल रहा था, पूरे देश में फैला हुआ था। हर एक तबके का इंसान, डॉक्टरों ने डॉक्टरी छोड़ दी, वकीलों ने वकालत छोड़ दी, लोगों ने दफ्तर जाना छोड़ दिया। तो असहयोग पूरी तरह से चल रहा था। Gandhi ji ने चरखा चलाया, खुद कपड़ा बनाया, ये सारी चीज़ें अपने आप करने की सोची थी। लेकिन बात क्या हो गई उसी टाइम पे 5 फरवरी, आपको याद होगा, 5 फरवरी 1922 में ये घटना हो जाती है, चौरी चौरा कांड। क्या हो जाता है, चौरी चौरा कांड हो जाता है गोरखपुर में, उत्तर प्रदेश के एक ज़िला है गोरखपुर में। वहाँ पे क्या है, किसानों का जुलूस जा रहा था, मतलब asahyog andolan चल रहा था अपने जोर शोर पे, तो किसान अपने जुलूस के लिए साथ निकल रहे थे। तो वहाँ पे गोरखपुर में एक थाना है, तो उस थाने के सिपाहियों ने क्या किया था, उस उस जुलूस पर क्या है, गोलियाँ चला दी। और गुस्से में आकर किसानों ने क्या कर दिया था, उस पुलिस स्टेशन को फूंक दिया था, जला दिया था उस पुलिस स्टेशन को, जिसमें 21 सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी। और ये एक हिंसक घटना हो गई थी, जहाँ की Gandhi ji अहिंसा के पुजारी थे, उनके टाइम पे हिंसा की घटना हो गई थी। और इस घटना के चलते Gandhi ji ने क्या किया था, asahyog andolan को ठप कर दिया था, क्योंकि एक घटना हिंसक होने के कारण उन्होंने ये बंद कर दिया था। लेकिन ये उनका बड़ा ही गलत कदम था, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगर कुछ हिंसक घटना हुई थी तो उनके साथ भी तो हिंसा हुई थी, तभी उन्होंने हिंसा की थी। अगर पुलिस वाले गोली ना चलाते तो 21 सिपाहियों की मौत भी ना होती। तो 12 फरवरी 1922 को चौरी चौरा घटना होने के कारण Gandhi ji ने asahyog andolan बंद कर दिया था। जो asahyog andolan मतलब पूरे जोर शोर से चल रहा था और लोगों को लग रहा था कि अब आज़ादी बस दूर नहीं है, अब हमें आज़ादी मिल ही जाए, क्योंकि हर एक चीज़ में डिस्टरबेंस हो गया था, अंग्रेज़ों का कोई भी काम चल ही नहीं पा रहा था। लेकिन क्या हो गया कि वो asahyog andolan ही बंद हो गया। asahyog andolan जैसे ही बंद हुआ, Gandhi ji को गिरफ्तार कर लिया गया। छः वर्ष की सज़ा हुई Gandhi ji को, लेकिन 1924 में जेल से बाहर आ गए। 1924 में ही जेल से बाहर आ गए, हालांकि दो ही साल में आ गए। वैसे तो इनको बाईस छः अट्ठाईस में आना चाहिए था, लेकिन दो ही साल के अंदर आ गए। इनकी कुछ तबीयत वबीयत ख़राब हो गई थी, इसीलिए स्वास्थ्य के कारण इनको क्या है, छोड़ दिया गया था। और 1924 में ही जब ये बाहर आ गए तो इनका एक अधिवेशन होता है, बेलगांव अधिवेशन। पहली बार उसमें ये अध्यक्ष बने थे कांग्रेस के, पहली बार बेलगांव में अध्यक्ष बने थे Gandhi ji. तो ये बात आप याद रखना।
इसके बाद खिलाफत आंदोलन मतलब असहयोग आंदोलन के साथ ही एक आंदोलन और चल रहा था, खिलाफत आंदोलन। और खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन आपस में मिलके चलने लगे थे। कैसे एक हो गए थे, देखिए यहाँ पे खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन का आपस में क्या कनेक्शन है ये भी आपको समझ में आएगा। उसी टाइम पे क्या हो रहा था आपको पता होगा, अगर प्रथम विश्व युद्ध के बाद ब्रिटेन ने तुर्की के बीच, ब्रिटेन और तुर्की के बीच क्या हुआ था, एक सेवर्स की संधि हुई थी, कहीं कहीं पे सेब्रीज की संधि भी लिखा हुआ मिलता है। तो ये प्रथम विश्व युद्ध के बाद हुई थी, एक संधि हुई थी <clears throat> तुर्की और ब्रिटेन के बीच। इसमें क्या कहा गया, तुर्की के खलीफा अब्दुल मजीद के समस्त अधिकार छीन लिए गए थे और तुर्की के दो हिस्से हो गए थे इस संधि के जरिए। जबकि हो क्या रहा था कि संसार के सभी मुसलमान, संसार के मतलब दुनिया भर के मुसलमान तुर्की के सुल्तान को अपना खलीफा मानते थे। खलीफा एक पद होता है, एक धार्मिक पद होता है, एक पॉलिटिकल पद भी होता है और ये बहुत बड़ा पद होता है खलीफा। तो सभी मुसलमान तुर्की के खलीफा को अपना खलीफा मानते थे, सुल्तान को। और भारतीय मुसलमानों ने क्या किया, भारतीय मुसलमान ने तुर्की के खिलाफ अंग्रेज़ों की सहायता इस शर्त पर की थी कि धार्मिक, उनके धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप ना करें। क्या बात है, यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए। देखिए यहाँ पे क्या है, तुर्की और अंग्रेज़ों के बीच एक क्या हुई, पहले ऐसे समझ लीजिए, उसमें जो लिखा है पीपीटी में वो आप पढ़ लेना, मैं समझा दे। तुर्की और अंग्रेज़ों के बीच एक संधि हुई सेब्रीज की। तो तुर्की के बीच जो संधि हुई तो उसमें तुर्की के अधिकार छीन लिए गए थे, जो सुल्तान था अब्दुल मजीद तुर्की के खलीफा का, और तुर्की के दो हिस्से हो गए थे। तुर्की मतलब क्या है, बिखर गया था। और संसार के जो सभी मुसलमान थे, जब उन्होंने, अंग्रेज़ों ने तुर्की के खलीफा के समस्त अधिकार छीन लिए और सभी मुसलमान तुर्की के खलीफा का सम्मान करते थे, तुर्की के खलीफा का अपमान करना मतलब सारे मुसलमानों का अपमान करना था, और भारतीय मुसलमान भी तुर्की के खलीफा का सम्मान करते थे। लेकिन हुआ क्या, भारतीय मुसलमानों ने कहा हम तुर्की के खिलाफ आपका सहयोग करेंगे, लेकिन इस शर्त पे करेंगे कि हमारे धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप ना किया जाए और हमारे धर्म स्थलों की रक्षा की जाए। ऐसा अंग्रेज़ों से इन्होंने कहा। अंग्रेज़ों ने भी ऐसी बात मानी थी, लेकिन अंग्रेज़ों ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। लेकिन युद्ध के, युद्ध में विजय के बाद अंग्रेज़ सरकार अपनी शर्तों से मुकर जाती है, वो अपने वादे भूल जाती है। भारतीय मुसलमान अंग्रेज़ सरकार से नफरत करने लगे और हिंदू मुस्लिम एकता की स्थापना कर दी उन्होंने। एक मतलब हिंदू मुस्लिम एकता की स्थापना कर दी। इधर खिलाफत आंदोलन जो कि मुस्लिमों का आंदोलन था, मुस्लिमों का आंदोलन था, उधर असहयोग आंदोलन जो पूरे देश का आंदोलन था। तो ये दोनों आपस में मिल जाते हैं और महात्मा गांधी ने इस मौके का फ़ायदा उठाया था और 23 नवंबर 1919 को दिल्ली में एक अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का अधिवेशन बुलाया।
और Gandhi ji ने उसकी अध्यक्षता की थी और क्या है, asahyog andolan को अपने साथ ले लिया था, खिलाफत आंदोलन को asahyog andolan में मिला लिया था। और 1819 और 1918 और 19 में क्या है, मध्य भारत में जो खिलाफत आंदोलन चल रहा था, देखिए खिलाफत आंदोलन Gandhi ji ने अपने साथ में ले लिया, लेकिन ये आंदोलन चला कहाँ से था वो भी तो समझ लेते हैं। ये आंदोलन मोहम्मद अली, शौकत अली, हकीम अजमल खां, अब्दुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद, इन लोगों ने इसको स्टार्ट किया था, जिसमें मोहम्मद अली और शौकत अली का बड़ा ही हाथ है। इन लोगों ने इस आंदोलन को 1918 और 1919 में स्टार्ट कराया था। और ये जो अबुल कलाम आज़ाद हैं, इनकी एक पत्रिका है जिसका नाम है हिलाल। तो इनकी पत्रिका का नाम याद रखना, कभी भी पूछा जा सकता है हिलाल पत्रिका किसकी है, तो अबुल कलाम आज़ाद की है। 20 जून 1920 को इलाहाबाद में हिंदू मुस्लिम एकता की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। 20 जून 1920 को हिंदू मुस्लिम एकता की एक बैठक होती है। और 31 अगस्त 1920 को क्या होता है, खिलाफत दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया जाता है। मतलब खिलाफत आंदोलन को वो चीज़ मिल गई थी जो अभी तक भारतीय लोगों से नहीं मिल पा रही थी। अभी तक जो क्या था, खिलाफत आंदोलन एक मुस्लिमों का आंदोलन था, लेकिन अब जो था वो कांग्रेस का भी एक आंदोलन हो गया था। और इसीलिए इसको खिलाफत दिवस के रूप में, क्यों खिलाफत करना या असहयोग करना बात तो एक ही है ना, अंग्रेज़ों की खिलाफत करना या अंग्रेज़ों के साथ असहयोग करना एक ही बात हो गई थी। Gandhi ji ने असहयोग और खिलाफत आंदोलन दोनों एक साथ कर लिए थे, दोनों को एक साथ कर दिया था। और एक साथ, क्योंकि मुस्लिम भी अब असहयोग करेंगे, मुस्लिम खिलाफत करेंगे, और कांग्रेस के जो हिंदू लीडर्स हैं, हिंदू कम्युनिटीज़ हैं, वो असहयोग करेंगी। दोनों मिलके Gandhi ji के साथ आ गए और अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गए। एक वर्ष के अंदर आज़ादी मिल जाएगी, Gandhi ji ने ऐसा बोला था। अगर इसी तरह खिलाफत आंदोलन, asahyog andolan वर्क करते रहे तो एक वर्ष के अंदर ही हमें आज़ादी मिल जाएगी। लेकिन वही बात, चौरी चौरा अगर ना हुआ होता तो शायद मिल भी गई होती। 1924 में खिलाफत आंदोलन बाद में समाप्त कर दिया गया, क्योंकि चौरी चौरा कांड होने के बाद asahyog andolan तो ठप ही पड़ गया था। asahyog andolan ठप होने के साथ साथ क्या हुआ था, उतना जोर खिलाफत में भी नहीं रह गया था और खिलाफत आंदोलन 1924 में जाके ठप हो जाता है। और ये खिलाफत आंदोलन जो था, खिलाफत ये शब्द जो था, खिलाफत जो खलीफा का पद था, ये 1924 में ये नष्ट ही हो जाता है। देखिए तुर्की के सुल्तान ने, जो कि मुस्तफ़ा कमाल पाशा होते हैं उस टाइम पे, 1924 में खलीफा के पद को समाप्त कर दिया था। और ये जो खलीफा का पद था, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पद था, ये 1924 में ख़त्म हो गया था, जो कि सदियों से चला आ रहा था। ये कब से चला आ रहा था खलीफा का पद? पैगंबर हज़रत मोहम्मद साहब के बाद से चला आ रहा था, क्योंकि उनके बाद ही खलीफाओं का पद आया था। उन्होंने ही खलीफे का पद का जो इस्टेब्लिशमेंट किया था। और 1924 में ये अंत हो गया था। और मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने तुर्की का एकीकरण किया था, क्योंकि 1918 में तुर्की का छिन्न भिन्न हो गया था। जो तुर्की अंग्रेज और ब्रिटेन के मतलब ब्रिटेन और तुर्की के बीच जो संधि हुई थी सेब्रिज की, उसमें तुर्की छिन्न भिन्न हो गया था, तुर्की के टुकड़े हो गए थे। उस तुर्की का टुकड़े जो हुआ था उसको किसने संभाला था? उसे एकीकरण करने का काम मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने किया था, इसीलिए तो इसने खिलाफत का पद, खलीफा का पद भी हटा दिया था। तो ये बात भी आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं। असहयोग और खिलाफत आंदोलन के समाप्त होने के बाद जब ये समाप्त हो गए तो एक और नई पार्टी आई, स्वराज्य पार्टी की स्थापना की थी। और ये हमने पहले भी बात की है, स्वराज्य पार्टी जिसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे और मोतीलाल नेहरू इसके सचिव थे। इन दोनों ने मिलकर स्वराज्य पार्टी की स्थापना की थी। और स्वराज्य पार्टी ने मतलब ये एक परिवर्तनकारी नेता थे दोनों, और ये परिवर्तन चाहते थे, स्वराज्य, इनको मतलब खुद का राज्य चाहिए, ऐसी इन्होंने अपनी पार्टी बनाई थी। इस पार्टी के नाम से ही पता लग रहा था स्वराज जब हमें चाहिए। गांधी दास पैक्ट हुआ, गांधी दास और चितरंजन, Gandhi ji और चितरंजन दास के बीच में एक मतलब समझौता होता है जिसे पैक्ट बोला जाता है, गांधी दास पैक्ट 1924 में होता है। 1924 में Gandhi ji बीमार होने के कारण जेल से रिहा हो गए थे, इसीलिए ये पैक्ट भी हुआ था। इस पैक्ट में कहा गया था asahyog andolan अब राष्ट्रीय आंदोलन नहीं होगा, क्योंकि वो तो ठप ही हो गया था चौरी चौरा के बाद, तो ये अब ये राष्ट्रीय आंदोलन नहीं रहेगा। और उसी टाइम पे उसके बाद में क्या है, ये बात हुई थी। हालांकि ये स्वराज्य पार्टी की बहुत सारी भूमिकाएं हैं, बहुत सारे इसने काम किए हैं, लेकिन हमको उस वे में अभी नहीं पढ़ना है, हमें एक सिंपल वे में पढ़ना है। Gandhi ji को हम पढ़ रहे हैं तो Gandhi ji के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे। साइमन कमीशन जो कि 1928 में आया था, इसके बारे में थोड़ा समझिए। ये एक सात सदस्यीय आयोग था, सात सदस्यीय कमीशन था, जो कि भारतीय संविधान, भारत का संविधान बनाने के लिए आया था। लेकिन इसमें क्या था, एक भी भारतीय नहीं था, इसीलिए इसका विरोध हुआ था और विरोध होना बिल्कुल लाजमी भी था। साइमन कमीशन का जो विरोध हुआ था वो क्यों हुआ था, देखिए 3 फरवरी 1928 को ये आया था मुंबई में और 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में आया था। और इसमें साइमन वापस जाओ के नारे लगाए गए थे इस मतलब लाहौर में, जिसमें लाला लाजपत राय जी की मृत्यु भी हो जाती है। मैंने आपको जब भगत सिंह को पढ़ाया था तो बताया भी था ऐसा कुछ। अब आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है वो आप जाने, वीडियो पढ़िए, आप उसमें जाके पढ़ भी सकते हैं। नेहरू रिपोर्ट आई, उसके बाद में जो ये क्या क्या था अभी मैंने बताया साइमन कमीशन। साइमन कमीशन ये क्यों आया था भारत के संविधान की बात करने के लिए। इसको क्या है, धिक्कार दिया भारतीयों ने, इसको गो बैक के नारे लगा के इसको भगा दिया था और कहा ये हमारा संविधान बनाएंगे और इसमें हमारा कोई भी व्यक्ति नहीं है। तो अंग्रेज़ों ने इससे एक बात कही, अगर आप लोगों में ऐसी टैलेंट है, ऐसी योग्यता है, ऐसी इंटेलिजेंट है तो आप लोग अपना संविधान बना लीजिए, हमें क्या ज़रूरत है आपके संविधान की बनाने की, अगर आप में ऐसी काबिलियत है तो।
उन लोगों को लगा अंग्रेजों की कि भारतियों में ऐसी कोई कैपेबिलिटी है ही नहीं, कोई योग्यता है ही नहीं। उसी वक्त नेहरू जी ने, जो मोतीलाल नेहरू थे, उन्होंने रातों रात नेहरू रिपोर्ट को तैयार कर दिया था 1928 में ही। और नेहरू रिपोर्ट के अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, अन्य सदस्य इसमें थे, नौ सदस्य और भी थे। 10 अगस्त 1928 को नेहरू रिपोर्ट आती है। नेहरू रिपोर्ट में क्या कहा गया था? अधिराज्य का दर्जा, डोमिनेंट स्टेटस की बात की गई थी। डोमिनेंट स्टेटस क्या होता है? इन्होंने कहा था नेहरू जी ने, मोतीलाल नेहरू ने, कि हमें डोमिनेंट स्टेटस चाहिए। डोमिनेंट स्टेटस का मतलब ये होता है शासन की पूरी बागडोर आपके हाथों में है, अंग्रेजों के हाथों में, तो हमें भी उसमें हिस्सा लेना है, हम भी शासन को आपके साथ साथ चलाने की कोशिश करेंगे, हमें भी उसमें सहयोग करना है, हम भी कुछ पद हासिल करना चाहते हैं, हम भी कुछ अधिकार लेना जानते हैं। तो ये अधिराज्य का बात की थी डोमिनेशन, मतलब हमें भी तो कुछ हक दो, हमें भी तो अपने देश में शासन करने का दर्जा दो। तो और इस बात को सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू, जो कि मोतीलाल नेहरू के बेटे थे, ये पूर्णतः सहमत नहीं थे। सहमत तो थे लेकिन पूर्णतः सहमत नहीं थे। और सहमत नहीं थे तो भारत के लिए स्वतंत्र, भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता, ये लोग क्या बात कर रहे थे, सुभाष चंद्र और जवाहरलाल नेहरू, ये पूर्ण स्वतंत्रता की बात कर रहे थे, पूर्ण स्वराज्य की बात कर रहे थे भारत के लिए। तो नवंबर 1928 में ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस की भी स्थापना की थी इन्हीं लोगों ने मिलके कि हमें पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए। राष्ट्रवादी मुसलमानों ने नेहरू रिपोर्ट को स्वीकार किया था। जो नेहरू रिपोर्ट आई थी उसमें जो राष्ट्रवादी मुस्लिम थे उन्होंने इस नेहरू रिपोर्ट को तो स्वीकार किया था, कहा ये बहुत अच्छी रिपोर्ट है, इसमें जो बात कही है कम से कम कुछ हद तक तो हमें इसमें हिस्सा मिलेगा, और जब थोड़ा मिलेगा तो आगे भी मिलेगा। लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो क्या कह रहे थे उसी टाइम पे, इनका एक पंच आता है, ये क्या बोलते हैं, ये कहते हैं मुस्लिमों के लिए कुछ अलग से कुछ रियासतें चाहते हैं, ये मुस्लिमों के लिए कुछ अलग रियासतें मांगते हैं कि ऐसा नहीं है, देखिए डोमिनेंट स्टेटस तो दीजिए लेकिन मुस्लिमों को कुछ अलग से कुछ चांस दे दीजिए, अलग से उनकी कुछ रियासतें बना दीजिए। ये जिन्ना का काम था। जिन्ना ने जिसमें अपनी चौदह ऐसी बातें लिखी थी, चौदह सूत्री अपनी मांग रखी थी, मतलब चौदह ऐसे पॉइंट इन्होंने रखे थे, चौदह ऐसी मांगें रखी थी जो मुस्लिमों के लिए थी और मुस्लिम लीग के लिए थी, मुस्लिम संप्रदाय के लिए थी। ये जिन्ना की मांग की थी। जिन्ना ने एक अलग राज्य पाकिस्तान की भी मांग इन्होंने की थी। उसके बाद एक लाहौर अधिवेशन होता है उन्नीस सौ उनतीस में, और लाहौर अधिवेशन में क्या है, अध्यक्ष इसके होते हैं नेहरू जी। ये पूर्ण स्वराज्य की मांग करते हैं, अर्थात अंग्रेजों से पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करते हैं नेहरू जी। तो ये थी आपकी क्या नेहरू रिपोर्ट।
नेहरू रिपोर्ट नहीं, ये लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की थी जवाहरलाल नेहरू ने। और नेहरू रिपोर्ट किसकी थी? मोतीलाल नेहरू की थी। नेहरू के तीन प्रमुख विषय भी थे। क्या विषय थे? जो कि विषय आपके बाद में संविधान में भी जोड़े गए। आपको पता है ना कि संविधान में समाजवाद का शब्द जोड़ा गया, गणतंत्र का शब्द ये तो पहले ही से था, हिंदू मुस्लिम एकता अखंडता की बात की गई थी। तो समाजवाद ये जो शब्द है, ये गणतंत्र है, ये नेहरू जी के विषय थे, ये नेहरू जी की बातें थीं और यही हमारे संविधान में आती हैं बाद में। तो समाजवाद जो कि 1976 में जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में, कहते हैं कि 1976 में जोड़ा गया, लेकिन ये तो मांग नेहरू जी ने उन्नीस सौ उनतीस में ही कर दी थी लाहौर अधिवेशन में कि समाजवाद का होना चाहिए। तो ऐसी बातें मतलब आपको पता होनी चाहिए कि समाजवाद सबसे पहले कब मांग आई थी, तो उन्नीस सौ उनतीस में आई थी लाहौर अधिवेशन के द्वारा। पूर्ण स्वाधीन पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया गया, पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया गया। कैसे? 26 जनवरी 1930 को क्या मनाया गया? पूर्ण स्वाधीनता दिवस। इसीलिए तो 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं, क्योंकि 26 जनवरी 1930 को क्या हुआ था? पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया गया था कि अब हम पूर्ण स्वाधीन हैं, ऐसा इन्होंने माना था, भारतीयों ने पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया था। क्योंकि पता चल जाता है कि अब आज़ादी मिलने वाले, भले ही और 20 साल लग गए थे, 19 साल लग गए थे, 18-17 साल, लेकिन फिर भी पता चल जाता है कि अब कुछ अलग होने वाला है। नेहरू जी ने लाहौर, जो लाहौर अधिवेशन हुआ था ना, उसके बाद लाहौर में ही क्या है, रावी नदी के तट पे क्या किया था, भारतीय स्वतंत्रता का झंडा फहराया था। भारतीय स्वतंत्रता का झंडा फहराया था रावी नदी के तट पे। और इसमें क्या कहा था, संपूर्ण भारत में स्वाधीनता दिवस मनाया गया। ये जो 26 जनवरी 1930 को जो पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाया गया था, ये पूरे भारत में मनाया गया था। रावी नदी के तट पे झंडा लहराया था लाहौर में, स्वतंत्रता का झंडा था ये। तो आपको पता होना चाहिए पूर्ण स्वाधीनता दिवस कब से मनाया जा रहा है, तो 1930 से, 26 जनवरी 1930 से मनाया जा रहा है। इसीलिए जब भी जो गणतंत्र दिवस होता है हमारा, वो 26 जनवरी को ही होता है, इसीलिए होता है। Gandhi ji द्वारा Gandhi ji द्वारा 11 सूत्री मांग हुई। Gandhi ji ने भी अपनी 11 मांगें रखी थी। किसके सामने रखी थी? ये इन्होंने लॉर्ड इरविन जो वायसराय था अंग्रेज़ों के खिलाफ, इन्होंने अंग्रेज़ों से इन मांग रखी थी। इनका एक पत्र आया था Gandhi ji का, यंग इंडिया पत्र। इन्होंने 31 जनवरी 1930 को क्या रखी थी, अपनी 11 सूत्री मांगे रखी थी। उस समय वायसराय इरविन था और जो पीएम थे वो रैमजे मैकडोनाल्ड थे। तो इरविन के काल में इन्होंने ये मांगे रखी। वो इनकी मांगे क्या थी, इनको देख लीजिए, और ये बड़ी ज़रूरी हैं। राजनीतिक कैदियों की रिहाई की इन्होंने बात की। जो राजनीतिक लोग हैं, राजनीतिक लीडर हैं, उनको जो कैद किया गया है उनकी रिहाई की बात Gandhi ji ने की थी।
सेना पर व्यय पर 50 परसेंट कटौती होनी चाहिए। ये क्या बात है, ये तो समझ में आई नहीं सर। तो ये बात है, अभी तक जो सेना का जो क्या है, जो यहाँ पे सेना काम कर रही थी, देखिए सेना जो थी ब्रिटेन में काम कर रही थी, ब्रिटेन में लोग बैठे हुए थे और उनका जो वेतन जा रहा था ना वो भारत से जा रहा था। ब्रिटेन की सेना का वेतन भारत से जा रहा था। ब्रिटेन में जो बहुत ऊंचे ऊंचे पद पर लोग बैठे हुए थे उनका जो क्या कहता हूँ जो वेतन जा रहा था वो भारत से जा रहा था। तो इन्होंने कहा सेना पर जो व्यय है उसको कटौती करो, पचास परसेंट अपने यहाँ से तो पचास परसेंट हमारे यहाँ से। ऐसा ही सिविल सेवा में बोला गया, बड़े बड़े पद जो हैं उस पर भी पचास परसेंट कटौती की बात की गई। आपराधिक गुप्तचर विभाग में सुधार किया जाए, जो मतलब रौलेट एक्ट जैसे कानून, ऐसे कानूनों में सुधार किया जाए। पूर्ण शराबबंदी की जाए। हथियार कानून में सुधार किया जाए, मतलब हथियारों के लिए लाइसेंस होना चाहिए, ऐसा नहीं कोई भी आपके लोग कोई भी हथियार लेके किसी को भी ठोंक दे रहे हैं, तो इसमें सुधार होना चाहिए। कपड़ा उद्योग का संरक्षण मिलना चाहिए, कपड़ा उद्योग को संरक्षण मिलना चाहिए। रुपए की विनिमय दर को घटाकर एक शिलिंग चार पेंस करनी चाहिए। कुछ होता होगा उस टाइम का, मुझे भी इसमें खूब मतलब पता नहीं है कि इसका क्या मतलब है, लेकिन यहाँ पे क्या गया था, रुपए की विनिमय दर को यहाँ पे मतलब कुछ एक्सचेंज में भारत, मैं अगर सही से समझाना चाहूँ तो ऐसे मैं समझा सकता हूँ कि विनिमय व्यवस्था जो थी भारत और ब्रिटेन की वो थोड़ी ऐसी थी कि भारतीयों के लिए दुखदाई थी, तो उसको सुधार करने की बात की गई होगी। तटीय नौवहन को भारतीयों के लिए आरक्षित किया जाए, जो तटीय नौवहन हैं, नौकाएँ हैं, उनको भारतीयों को दिया जाए। नमक पर एकाधिकार की समाप्त, नमक पर क्या है, नमक पर नमक कर और नमक पर यहाँ पे नमक कर होना चाहिए, पर लिखा है नमक पर नमक कर होना चाहिए, नमक कर और एकाधिकार की समाप्ति होना चाहिए। भू राजस्व में पचास परसेंट की कटौती, भू राजस्व जो देना पड़ता था उसमें से पचासी परसेंट हम दे पाएंगे, जो भी मतलब देना होता था उसका भी आधा दे पाएंगे। ऐसी ग्यारह मांगे रखी थी Gandhi ji ने। तो Gandhi ji ने बहुत कुछ किया है, लेकिन वही बात है, उन्होंने अपने तरीके अलग रखे, इसीलिए उनको कभी-कभी क्रिटिसाइज भी किया जाता है और किया भी जाना चाहिए। कहीं ना कहीं कोई भी ना कोई तो मिस्टेक होती ही है। तो आज की जो क्लास है दोस्तों वो यहीं तक रहने वाली है। अब Gandhi ji के भी और आंदोलन है, asahyog andolan तो हो गया, अभी सविनय अवज्ञा आंदोलन है और क्या बोलता हूँ दांडी मार्च जैसी यात्राएं हैं, वो हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। तो अभी तक के लिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और पीडीएफ के लिए हमारा ये टेलीग्राम चैनल है इसको क्या कर लें, ज्वाइन कर लें। इस पर मैं इसकी पीडीएफ दे दूंगा। अभी तक मैंने कई एक पीडीएफ इसकी नहीं दी हैं और कई एक पीडीएफ इसकी पड़ी भी हैं, तो वहाँ से आप उसको देख के रीड कर सकते हैं।
और आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। लेकिन आप लोगों से मेरी गुजारिश यही है कि आप लोग कमेंट करें, लाइक करें और शेयर करें। शेयर तो ज़रूर करें, कमेंट तो बिल्कुल ही करें, क्योंकि कमेंट में मुझे अच्छा लगता है कि हाँ दम है मेरी वीडियो में या मेरी वीडियो अच्छी लग रही है लोगों को, तो कमेंट से मुझे थोड़ा मज़ा आता है। तो कैसी लगी वीडियो आप लोग बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Gandhi ji के साथ।